जिलाधिकारी रंजनार राजगुरू ने कोरोना के पॉजिटिव मरीजों के ठीक होने पर खुशी जताते हुए कहा है। बागेश्वर में रिकावरी रेट लगातार बढ़ रहा है जो कि अच्छा संकेत है। कलेक्टेट में पत्रकारों से बातचीत करते हुए जिलाधिकारी ने बताए कि अधिकांस मरीज ठीक होकर घर वापस जा रहे हैं। स्कुर्वाग द्वाराज कियी जा रहे हैं परियासियों की सरहना करते हुए D.M ने कहा कि सभी मरीज बागेश्वर के COVID केर सेंटर में ही ठीक हो रहे हैं। इसके लिए जिला आस्पिताल के चिकत सकुन के परियासियों की भी सरहना की गई। जिलादिकारी ने लोगों से कुरोना के बचाओ के उपायों का पालन करने की भी अपील की है जिसमें से अकसी लोग ठीक हो गए है यानी वो डिस्चार्ज हो चुके हैं होस्पिटल से और एक डेथ है और बारा केस अभी एक्टिव है तो उनका हमारे दिस्टिक होस्पिटल में जो कोविर होस्पिटल है उनका उपचार्च चलना है और अभी भी हमारा जो staging area है, वहाँ पे हमारे incident commanders और सारी team लगी हुई है, जो आने वाले प्रतेक बेस्ती की health screening हो रही है, health screening के बाद decision दिया जाता है कि इनको कौन से quarantine center में भेजना है, तो अभी कारवाई हमारी गतिमान है, और आसा, एनम और अगनपाडी वरकार का जो survey है, वह भी लगाताद चल रहा है, और जो rapid kit के मादम से testing की प्रकिरिया है, वह भी district में गतिमान है, ताकि community में कहीं ऐसा फैला तो नहीं है, यह हमें बता चल सके, तो अभी भी सारी पूरा team है, बहुत मुस्तहदी से काम कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि future में सभी लोग काफ काम करेंगे ताकि हम इस संक्रमड को फैलने से रोप पाएं, और साथी मेरी हर बार की तरह सभी से अपील रहेगी समानी जनता से, कि सभी लोग मास्क पहने और सोसल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करें, तो मुझे लगता है इसे काफी हद तक हम उस फैलाओ को रोपने में के लिए उसमेदा थापा के साल सुरेश पांडे की रिपोर्ट